All right, hi everyone. 50 days से कोई वीडियो नहीं डाला था मैंने यूट्यूब पे और आप सब gate exam की प्रिपरेशन कर रहे होगे। अगर आप GATE 2025 प्रिपरेशन कर रहे हो और अगर आप इस जर्नी के एंड में अगर आप एक्सपेक्ट करते हो कि आपका डबल डिजिट रैंक आना चाहिए, सिंगल डिजिट रैंक आना चाहिए, आपने कुछ महीने पहले प्रिपरेशन स्टार्ट किया हो सकता है या फिर आप अब भी प्रिपरेशन स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हो, सभी के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस वीडियो का टाइटल जैसे आपने देखा है, GATE 2025 ideal preparation strategy नहीं बता रहा हूँ मैं, ये टाइटल इटसेल्फ मैंने ही पॉपुलर किया है, पर लगभग सभी ने कॉपी कर लिया है अभी के टाइम पे। पर आज मैं बताने वाला हूँ कुछ अपडेटेड प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी। कुछ साल बाद ये सेम स्ट्रेटेजी आपको हर कोई बताएगा, पर जो इस साल इसका बेनिफिट लेगा वो अपने सारे कॉम्पिटिटर्स से बहुत आगे रहेगा। तो सबसे ज़्यादा बेनिफिट ये कौन से ब्रांच के स्टूडेंट्स को हो सकता है, सबसे पहले मैं वो क्लियर करना चाहता हूँ। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच से हो, अगर आप कंप्यूटर साइंस आईटी ब्रांच से हो, अगर आप डेटा साइंस एआई ब्रांच से हो, ये तीन ब्रांचेस के स्टूडेंट्स के लिए आज मैं जो कुछ भी बातें करूंगा वो सब कुछ आइडियल होगी, मतलब सबसे बेस्ट होगी। अगर आप अभी भी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर रहे हो आज से, फिर भी आपकी एक पॉसिबिलिटी होगी कि आप एक डबल डिजिट रैंक निकाल सकते हो। ये तीन ब्रांचेस में कुछ एक स्पेशल टिप्स दूंगा जो ये तीन ब्रांचेस के लिए सिर्फ एप्लीकेबल होगी, बाकी ब्रांच वाले क्या कर सकते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखो, gate exam फाइनली एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, राइट। यहाँ पे एक लाख बच्चे अपीयर करते हैं किसी भी ब्रांच में अप्रोक्सीमेटली। तो हमेशा एक स्टूडेंट जब भी हमारे भी कोर्स में एनरोल करते हैं, मुझे क्वेश्चन पूछते हैं, क्या मेरा डबल डिजिट रैंक आ जाएगा, क्या मेरा सौ के अंडर रैंक आ जाएगा। हमारे कोर्स में इटसेल्फ कितने सारे स्टूडेंट्स एनरोल्ड हो गए, सारे रैंकर्स भी अगर हमारे कोर्स से आए फिर भी प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है सबका अंडर हंड्रेड रैंक आना, क्योंकि सौ के अंडर तो सौ ही लोग आ सकते हैं ना। तो अगर आप एक्चुअली रैंकर बनना चाहते हो, अपने दिमाग में सबसे बेस्ट एक्सपेक्टेशन ये मत रखिए कि मेरा सबसे बेस्ट रैंक आना चाहिए। आपका एक्सपेक्टेशन अपने आप से ये होना चाहिए कि मैं सबसे ज्यादा मेहनत करूंगा अगले कुछ महीनों में। अभी अगर मैं प्रिपरेशन अपना स्टार्ट करूंगा, हो सकता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बहुत पहले प्रिपरेशन स्टार्ट किया हो, पर अगर मैं आज प्रिपरेशन का जर्नी स्टार्ट करूंगा, अभी से लेके gate exam के दिन तक सबसे ज्यादा मेहनत मैं करूंगा, सबसे ज्यादा घंटे की पढ़ाई मैं करूंगा, क्योंकि जो सबसे ज्यादा घंटे की पढ़ाई करेगा उस उसका ही एक पॉसिबिलिटी है बाकी लोगों को हराने का, राइट। जो ज्यादा मेहनत करेगा वही बाकी लोगों को हरा सकता है।
तो रैंकर बनने की एक्सपेक्टेशन मत रखिए या फिर ये क्वेश्चन किसी से मत पूछिए। अपने आप से बातें करना अलग है, पर किसी और से आप कंफर्मेशन मत पूछते रहिए। सबसे पहले मैं ये क्लियर करना चाहता हूँ। मैं ये सिक्स्थ ईयर है, मैं गेट एस्पिरेंट्स को गाइड कर रहा हूँ। उससे पहले मैंने दो साल खुद का प्रिपरेशन किया था gate exam का। iit bombay में एमटेक करते हुए मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, बहुत सारे रैंकर्स के साथ डिस्कशन किया है। मैं लगभग सा, सारे रैंकर्स से मैं जब मैं डिस्कशन करता था, कोई इसका स्ट्रेटेजी वीडियो देख रहा है, फिर वो स्ट्रेटेजी वाले वीडियोस देख के मेरे इंटरव्यू में आके टिप्स एंड ट्रिक्स दे रहे हैं। कोई भी खुद नहीं सोच रहा है कि अच्छा मुझे कैसे एक्चुअली मैं कैसे गाइड करूंगा न्यू एस्पिरेंट्स को। लगभग सारे टॉपर्स एक दूसरे के वीडियोस देखते हैं, उसके हिसाब से अपना कंटेंट बताते हैं वीडियो में। पर अगर मैं अपने वापस से क्वेश्चन पे आऊँ, electronics, computer science, data science AI. Data science AI तो नया ब्रांच है, पर इलेक्ट्रॉनिक्स और कंप्यूटर साइंस स्पेसिफिकली ये दो ब्रांचेस आपको हंड्रेड मार्क्स निकालने की ज़रूरत नहीं है अगर आप सौ के अंडर रैंक निकालना चाहते हो। आपको फुल मार्क्स नहीं निकालने हैं, इनफैक्ट आपको नाइन्टी मार्क्स भी नहीं निकालने हैं अगर आप अंडर हंड्रेड रैंकर बनना चाहते हो। तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूं कि अगर आपके एक दो सब्जेक्ट्स वीक रह गए पर बाकी के सारे सब्जेक्ट्स में अगर आप स्ट्रांग हो, एक्चुअली बहुत स्ट्रांग हो, जब भी वो सब्जेक्ट के क्वेश्चंस आते हैं आप एक्यूरेसी के साथ अप्लाई कर पाते हो जो भी आपने पढ़ाई की है, तो भी आप रैंकर बन सकते हो। ठीक है, जैसे मैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की बात करूं, यहाँ पे बहुत हाई स्कोर जाता है बच्चों का। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बात करूं, बहुत हाई स्कोर जाता है, नाइन्टी, नाइन्टी फाइव भी मार्क्स लाते हैं। ठीक है, लगभग सारी टॉपर्स का बहुत हाई स्कोर होता है। वैसे सिविल इंजीनियरिंग ब्रांच में भी अप्रोक्सीमेटली सारे ईयर, कभी-कभी एक एक्सेप्शन हो सकता है कि पेपर बहुत डिफिकल्ट आया था, पर अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक्स की ब्रांच, ब्रांच की बात करूं, कंप्यूटर साइंस ब्रांच की बात करूं, यहाँ पे पेपर लगभग हमेशा डिफिकल्ट ही रहा है। स्पेसिफिकली इलेक्ट्रॉनिक्स का तो बहुत डिफिकल्ट रहा है। 55 मार्क्स प्लस भी अगर आप स्कोर किए हो, बहुत सारे ईयर्स में हमने देखा है कि बच्चों का अंडर हंड्रेड रैंक आया है। इनफैक्ट किसी तो रैंक वन से मैंने डिस्कशन किया था कि आपने रैंक वन लाने के लिए क्या अलग किया, उसने बताया कि इससे पहले मेरा रैंक 137 भी था जब मैंने कोर सब्जेक्ट्स प्रिपेयर भी नहीं किए थे, सिर्फ नॉन कोर सब्जेक्ट्स पढ़ के भी उसने 137 रैंक अचीव किया था।
तो मैं बताना क्या चाहता हूँ इस वीडियो में, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि हमें सारा सिलेबस कंप्लीट करने की डेफिनेटली कोशिश करनी है। मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूँ कि अच्छा एक दो सब्जेक्ट्स वीक रख लेना और सिर्फ बाकी सारे सब्जेक्ट्स ही करके जाना, मतलब सिर्फ आठ सब्जेक्ट करके जाओ, दो सब्जेक्ट्स छोड़ दो। मैं छोड़ने आपको जानबूझ के नहीं बोल रहा हूँ, इंटेंशनल नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी हमारे पास टाइम कम है। तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अगर आपका एक या फिर दो सब्जेक्ट रह भी जाए फिर भी आपका सौ के अंडर रैंक आ सकता है, अगर आप बाकी सब्जेक्ट्स में एक्चुअल में बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो। तो आप स्ट्रांग कैसे बनोगे वो क्वेश्चन आता है, क्योंकि मैंने भी आपको अपने प्रीवियस ईयर के स्ट्रेटेजी वीडियो में, उससे भी पहले सालों के स्ट्रेटेजी के वीडियो में बताया है कि सिलेबस पूरा कंप्लीट करिए, फिर जाके जनवरी में मॉक टेस्ट दीजिए। बाकी लोग बता सकते हैं कि अक्टूबर नवंबर तक सिलेबस कंप्लीट करिए, जो कि इम्पॉसिबल सा मुझे लगता है। दिसंबर थर्टी फर्स्ट आ ही जाता है अगर आप एक साल की प्रिपरेशन कर रहे हो, दिसंबर दिसंबर थर्टी फर्स्ट आना ही है। तो झूठ बोलने की जरूरत नहीं है कि अक्टूबर नवंबर तक आप सिलेबस कंप्लीट कर लो अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करके या फिर एक साल की जर्नी में। मेरे हिसाब से with revision with PYQ December thirty first आ ही जाएगा। ओके, तो हमारा स्ट्रेटेजी क्या होगा कि हम ज्यादा अच्छा परफॉर्म कर सके बाकी लोगों के कंपैरिजन में, क्योंकि बाकी लोग क्या करेंगे, पूरा सिलेबस खत्म होने तक वेट करेंगे मॉक टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करने का। एक रिपीटर का स्ट्रेटेजी कंप्लीट डिफरेंट होगा। रिपीटर्स के लिए वीडियो नहीं है जिनका पूरा सिलेबस हो चुका है, जिनका भी पूरा सिलेबस अभी के टाइम पे हो चुका है या फिर सिर्फ एक या फिर दो सब्जेक्ट बाकी है, उनके लिए ये वीडियो नहीं है। जिनके एक या फिर दो सब्जेक्ट हुए हैं सिर्फ, या फिर जीरो सब्जेक्ट हुए हैं, उनके लिए ये वीडियो है। मैं आपसे क्या बोलूंगा, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स के ब्रांच में नॉन कोर सब्जेक्ट्स, आपके सिर्फ तीन ही कोर सब्जेक्ट्स है, ठीक है, ईडीसी, ईएमटी, कम्युनिकेशन। इसमें से ईडीसी तो आप एनालॉग कर लियो तो ईडीसी भी आपका हो ही जाएगा। तो दो कोर सब्जेक्ट्स मैं ऐसा समझ लेता हूं, एक है ईएमएफटी, एक है कम्युनिकेशन। ये दोनों सब्जेक्ट्स प्रिपेयर करने से पहले ही आप मॉक टेस्ट सीरीज देना स्टार्ट करना। अगर आपके बाकी सब्जेक्ट्स भी हो जाए ईएमटी कम्युनिकेशन छोड़ के, तभी भी आप मॉक टेस्ट देना स्टार्ट कर देना। वैसे कंप्यूटर साइंस को क्या बोलूंगा मैं, अगर आपका C programming, data structures, algorithm, discrete mathematics, TOC, compiler design, computer network, जब भी आपके इतने सब्जेक्ट्स हो जाएंगे, ठीक है, आप एक दो महीने पहले प्रिपरेशन करना स्टार्ट किए हो या फिर अभी आप प्रिपरेशन करना स्टार्ट करोगे, रिपीटर्स के लिए नहीं बता रहा हूं, वापस बता रहा हूं, अगर आप अभी प्रिपरेशन करना स्टार्ट करोगे, सी प्रोग्रामिंग करिए, डेटा स्ट्रक्चर्स करिए, एल्गोरिदम करिए, टीओसी करिए, कंपाइलर डिजाइन करिए, कंप्यूटर नेटवर्क करिए, मैथमेटिक्स करिए एंड एप्टीट्यूड करिए, और मॉक टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करना स्टार्ट करना, और पैरेलल में फिर नया सब्जेक्ट भी आप प्रिपेयर करते रहिए। पूरा सिलेबस खत्म होने तक हमें वेट करने की जरूरत नहीं है मॉक टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करने के लिए। ये मैं बताना चाहता हूं कौन से कौन से ब्रांचेस के स्टूडेंट्स के लिए सर, इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट्स के लिए और कंप्यूटर साइंस आईटी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आपके जो ये बाकी सब्जेक्ट्स हैं, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स में ईएमटी कम्युनिकेशन भी अगर आपका रह जाता है और अगर आप बाकी सारे सब्जेक्ट्स कर लिए हो तभी भी आप मॉक टेस्ट सीरीज में 50, 55 प्लस, 60 प्लस स्कोर करने की पॉसिबिलिटी है। और अगर आप इतने मार्क्स स्कोर करते हो ना, 60 प्लस मार्क्स, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक्स हो चाहे वो कंप्यूटर साइंस हो, आपका आईआईटी जाने तक का एक बहुत ही अच्छा रैंक आएगा, क्योंकि ये दोनों ब्रांचेस में लगभग डिफिकल्टी आता है पेपर, और जब भी पेपर डिफिकल्ट आता है हमें ज्यादा स्कोर नहीं करना होता। तो हम क्या करेंगे, हाई वेटेज वाले सब्जेक्ट सबसे पहले करेंगे। ये हमारा स्ट्रेटेजी है। कंप्यूटर साइंस में क्या कर सकते हैं हम, C programming, C programming, data structures, algorithms, mathematics, discrete mathematics, TOC, compiler design, computer network and aptitude. Mock test series दीजिए, एनालिसिस करिए अपना और नेक्स्ट सब्जेक्ट प्रिपेयर करना स्टार्ट करिए। फिर जैसे ही नेक्स्ट सब्जेक्ट होगा पेंडिंग, वापस से एक मॉक टेस्ट सीरीज दीजिए और एनालिसिस करिए और अपना नया सब्जेक्ट प्रिपेयर करिए। मतलब पूरा सिलेबस खत्म होने तक हमें वेट करने की जरूरत नहीं है। हमने अपने सारे high scoring important subject prepare कर लिए और हम मॉक टेस्ट पैरेलली देना स्टार्ट कर दिया हमने, क्योंकि आपके पास बहुत कम टाइम है। मैं आपको टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज में टाइम वेस्ट करने नहीं बोल सकता, आपको सब्जेक्ट वाइज टेस्ट सीरीज में टाइम वेस्ट करने नहीं बोल सकता, आपको मैं कॉम्बिनेशनल सब्जेक्ट टेस्ट में टाइम वेस्ट करने नहीं बोल सकता। मैं आपको सिर्फ रिकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ मॉक टेस्ट पे ध्यान दीजिए। कब? जब आपके हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट खत्म हो जाए। और हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट क्या हो गए कंप्यूटर साइंस आईटी ब्रांच में एंड इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में, वो मैंने आपको बता दिए हैं। इससे होगा क्या कि आप मॉक टेस्ट में एक पूरा पेपर एक साथ कैसे अटेम्प्ट करते हैं, जो आपने नॉलेज गेन किया है उसे अप्लाई करना सीख रहे हो, ठीक है, और पैरेलली आप अपना पेंडिंग सब्जेक्ट भी प्रिपेयर करते रहोगे। तो अगर ऐसे करते करते अगर आपका दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक भी सिलेबस खत्म होता है with revision with PYQ, with revision with PYQ, ये इन बाय डिफॉल्ट है समझ लीजिए।
उस पर मैं बात करूंगा। रिवीजन पूरा सिलेबस खत्म होने के बाद नहीं करेंगे, ठीक है। रिवीजन पैरेलली पहले दिन से ही चलता रहेगा, ऐसा समझ लीजिए। वैसे ही एक सब्जेक्ट खत्म होने के बाद उसका पीवाईक्यू बाकी है, ऐसा नहीं होना चाहिए कंडीशन कि एक सब्जेक्ट का पीवाईक्यू बाकी है तो भी मैंने दूसरा सब्जेक्ट स्टार्ट कर दिया। ऐसी आप सारे सब्जेक्ट्स के पीवाईक्यू बाकी रखोगे नहीं तो। एक सब्जेक्ट कंप्लीट हुआ मतलब विथ पीवाईक्यू खत्म हुआ है, फिर मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट पे जाऊंगा। लास्ट पंद्रह साल के पीवाईक्यू आपको डेफिनेटली सॉल्व करना है। और कोई भी सब्जेक्ट थर्टी डेज से ज्यादा रिवीजन के लिए डिले मत करना। अगर आज मेरा कोई एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट हो गया है तो थर्टी डेज बाद वो पक्का रिवाइज होना चाहिए, मैं मेक श्योर करूंगा, फिर मैं कोई नया सब्जेक्ट उठाऊंगा। फॉर एग्जाम्पल अभी मेरे तीन सब्जेक्ट हो गए हैं तो मैं तुरंत फोर्थ सब्जेक्ट नहीं उठाऊंगा, मैं छह दिन का, एक हफ्ते का गैप लूंगा वो तीनों सब्जेक्ट्स अपने मेन नोट से रिवाइज करने के लिए, ठीक है। चार दिन का, पांच दिन का भी समझ सकते हो कुछ स्टूडेंट्स के केस में, पर मैं गैप लूंगा, वो तीनों सब्जेक्ट्स रिवाइज करूंगा, फिर फोर्थ सब्जेक्ट उठाऊंगा। क्योंकि सिर्फ मेन नोट्स बनाने का कंपटीशन नहीं है सर। जो भी आप प्रिपेयर करते हो, जो भी आप पढ़ाई करते हो, उसे एग्जाम के दिन तक लेके जाना है। आज के अटेंडेंस का मार्क मार्क्स नहीं है, आज आपने क्लास में कितना आंसर किया था, आज आपने डाउट सॉल्विंग ग्रुप में कितने लोगों के डाउट सॉल्व किए, उसके मार्क्स नहीं है। जो भी आज आप पढ़ रहे हो, ठीक है, आज अगर आपका एक सब्जेक्ट खत्म हुआ है, वो थर्टी थर्टी डेज के इंटरवल में रिवाइज होना ही चाहिए। उसे कुछ लोगों के केस में फिफ्टी डेज का इंटरवल हो सकता है, अगर उनका मेमोरी थोड़ा ज्यादा ही अच्छा है तो, पर रिविजन is must. और कोई भी सब्जेक्ट विदाउट पीवाईक्यू खत्म नहीं हो सकता। विदाउट पीवाईक्यू खत्म किए मैं नेक्स्ट सब्जेक्ट स्टार्ट करूंगा ही नहीं। ये मैं आपको सिखाना चाहता हूं इस प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी में, ठीक है। सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, अगर आप कंप्यूटर साइंस IT branch के स्टूडेंट हो, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच के स्टूडेंट हो, अगर आप अभी से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करोगे इंटेंशनली, आपको मैं नहीं बोल रहा हूं कि आप अपने एक या फिर दो सब्जेक्ट बाकी रख लेना, बहुत सारे केसेस में बाकी रह जाएंगे, पर वो कंप्लीट करने तक मैं मॉक टेस्ट दूंगा ही नहीं। ये आपका स्ट्रेटेजी नहीं होना चाहिए। जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स के केस में जैसे आपका network, signal, maths, control, analogue, aptitude हो जाए, मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना स्टार्ट करिए, फिर ईडीसी, कम्युनिकेशन, ईएमटी के बारे में सोचिए, ठीक है। मतलब मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करते करते ये सब्जेक्ट्स के बारे में सोचिए प्रिपेयर करने का। मॉक टेस्ट सिलेबस खत्म होने तक हमें नहीं वेट करना है इस बार, क्योंकि मैंने ऑब्जर्व किया है कि ये ब्रांचेस में रैंक निकालने की पॉसिबिलिटी है, क्योंकि 90 प्लस मार्क्स नहीं स्कोर कर रहे हैं बहुत सारे बच्चे।
पर बाकी ब्रांचेस में सारे सब्जेक्ट्स करना इंपॉर्टेंट बन जाता है। हमारे पास ऐसा नहीं होता पॉसिबिलिटी कि हम कुछ सब्जेक्ट्स छोड़ के या फिर एक दो सब्जेक्ट छोड़ के भी रैंकर बन जाए, ये बाकी ब्रांचेस में पॉसिबल नहीं है। अगर हो सकता है, एक पॉसिबिलिटी है, अगर आपका gate exam का पेपर 2025 का इलेक्ट्रॉनिक्स में भी बहुत ज़्यादा आसान आ जाए, कंप्यूटर साइंस में भी बहुत ज़्यादा आसान आ जाए, आसान भी तो आ सकता है ना, अगर आसान आ जाए तब पूरा सिलेबस जो करेगा वही रैंकर बनेगा। पर मोस्ट ऑफ द ईयर्स मैंने देखा है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर साइंस का पेपर डिफिकल्ट होता है बहुत, तो मैक्सिमम लोग 90 प्लस मार्क्स नहीं स्कोर कर रहे हैं। अगर आपने 60 प्लस भी मार्क्स स्कोर किए तो भी आप आईआईटी जाने तक का एक अच्छा रैंक स्कोर कर लोगे। और जब मैं आईआईटी बोल रहा हूँ, iit bombay बोल रहा हूँ, आईआईटी दिल्ली बोल रहा हूँ, या फिर आईआईटी गुवाहाटी बोल रहा हूँ, खड़गपुर बोल रहा हूँ, समझ रहे हो, सारे ओल्ड आईआईटीज के रिस्पेक्ट में बातें कर रहा हूँ मैं। तो ये मेरा एक स्ट्रेटेजी का वीडियो था आपके लिए। और अगर आप अभी से प्रिपरेशन करना स्टार्ट करना चाहते हो, आप हमारे साथ प्रिपरेशन करने के बारे में सोच सकते हो। हमारे कंप्यूटर साइंस का भी कोर्स है, हमारा डेटा साइंस एआई का भी कोर्स है। कंप्यूटर साइंस का कोर्स का ड्यूरेशन हमारा 750 आवर्स का है। हमारे कुछ फैकल्टीज आईआईटी कानपुर के प्लेटफॉर्म पे भी टीच करते हैं। हमारे पास कुछ ऐसे फैकल्टीज भी है जो 20 सालों से टीचिंग एक्सपीरियंस है उनका gate exam के प्रति। और अगर आप डेटा साइंस के एआई के लिए भी प्रिपेयर करना चाहते हो, हमारे पास कोर्स है जिसका ड्यूरेशन 350 आवर्स का है। तो मेरे हिसाब से अगर आप कंप्यूटर साइंस आईटी में एक बहुत ही अच्छा प्रिपरेशन करना चाहते हो, हो सकता है कि अगर आप एक एवरेज स्टूडेंट हो, आप एक दो सब्जेक्ट छू ही ना पाओ क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत कम है, पर जितने भी सब्जेक्ट्स आप कवर करोगे हमारे साथ इस बचे कुचे टाइम में, उसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस आप करेक्ट बना के आओगे, आपको क्वेश्चन समझने में डिफिकल्टी नहीं होगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। क्योंकि हमारे टीचर्स ने हर चीज जीरो से सिखाई है, gate exam से तो थोड़ा आगे ही सिखाई है, तो gate exam के क्वेश्चंस आपको डिफिकल्ट नहीं जाएंगे। ओके, आप हमारे डेमो लेक्चर्स भी देख सकते हो, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, व्हाट्सएप का नंबर आपके स्क्रीन पे भी आता होगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी होगा। मैं आपको हमारे स्टूडेंट्स का फीडबैक भी शेयर करूंगा। कुछ लोग तो खुद ही व्हाट्सएप पे लिख के उसे क्रॉप करके स्टूडेंट्स का फीडबैक बता देते हैं, पर मैं स्टूडेंट्स का कंप्लीट चैट आपको भेजूंगा।
आप खुद देखिए कि स्टूडेंट्स का क्या फीलिंग है जो हमारे साथ computer science, data science, AI के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हो, आप डेफिनेटली हमारे साथ प्रिपेयर करिए। इस कोर्स में सिर्फ आपको सिलेबस कवर नहीं कराया जाएगा, उस वीडियो लेक्चर्स को किस तरह से यूज करना है, किस तरह से प्लान करना है, हर दिन आप क्या करोगे, कौन से दिन आप रिवीजन करोगे, कौन से दिन आप टेस्ट सीरीज करोगे, सब कुछ का प्लानिंग मैं करूंगा। एक्सेल शीट में आपको टाइम टेबल बना के दूंगा जो आपके प्रति होगा। ये कोई यूनिवर्सिटी एग्जाम नहीं है, राइट, कि सबका एक साथ हम प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे, सबका एक साथ सब्जेक्ट खत्म हो जाएगा, अभी नेक्स्ट सब्जेक्ट स्टार्ट होगा, सिर्फ मेन नोट्स बनाते रह जाते हैं लोग लाइव लेक्चर्स में। पर हमें, जैसे मैंने बताया, रिवीजन करने के लिए गैप लेना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए गैप लेना है, जो आप लाइव लेक्चर्स में नहीं ले पाते। तो वो सब मैं प्लान करूंगा आपके लिए। आप हमारे कोर्स के साथ प्रिपेयर कर सकते हैं। और जैसे कि डिफिकल्ट सब्जेक्ट्स कंप्यूटर साइंस में जो है, C programming, data structures, algorithms, TOC, COA, operating system, ये छह सब्जेक्ट्स के लिए लास्ट पंद्रह साल में जितने भी पीवाईक्यू आए हैं, जितने भी पीवाईक्यू, वो सब के वीडियो सॉल्यूशंस भी हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, ताकि अगर आपको सॉल्यूशंस का वो टेक्स्ट में दिया होता है, राइट, बुक में, उसमें अगर आपको डिफिकल्टी हो तो आप हमारे वीडियो सॉल्यूशंस देख के फटाफट सीख सकते हो। पर मैं वीडियो देख देख कर नहीं, मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आप क्वेश्चन सॉल्व करिए, खुद से सॉल्व करना होता है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन एक बुक में देख के। पर जब नहीं कर पाए, आइदर डाउट सॉल्विंग ग्रुप में पूछ सकते हो या फिर हमारे वीडियोस का यूज कर सकते हो। सिर्फ डिफिकल्ट सब्जेक्ट के लिए हमने बनाए हैं अभी, क्योंकि मेरे हिसाब से बाकी सब्जेक्ट्स में एज सच जरूरत नहीं पड़ती, बहुत ही आसानी से हम चैट में एक्सप्लेन कर सकते हैं। हमारे पास हर सब्जेक्ट का अलग से एक व्हाट्सएप का ग्रुप है, कॉमन व्हाट्सएप का ग्रुप नहीं है। प्रोग्रामिंग डीएसए का अलग, सीओए ऑपरेटिंग सिस्टम का अलग, टीओसी कंपाइलर डिजाइन का अलग, डीबीएमएस मैथ्स का अलग। तो आप अपने भी डाउट्स पूछ पाओगे। अगर आप एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट पढ़ रहे हो, फॉर एग्जांपल मैथ्स का पढ़ रहे हो, आप प्रिपरेशन कर रहे हो, बाकी बच्चे उस मैथ्स के ग्रुप में क्या पूछ रहे हैं वो भी आप देख सकते हो, दूसरों के डाउट से भी आप सीख सकते हो। इस तरह से आप अपना प्रिपरेशन नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हो। और कभी भी आप डाउट पूछ सकते हो, चाहे वो रात हो दिन हो, कभी भी हो। With in twenty four hours, worst case में, वर्स्ट केस में ट्वेंटी फोर आवर्स में हम पक्का रिप्लाई देते हैं, बेस्ट केस में इंस्टेंटली रिप्लाई मिल ही जाता है सबको। तो हम बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड हैं अपने काम को लेके, अपने लेक्चर्स को लेके, हम जो क्लेम करते हैं वीडियो में आके उसको लेके।
अगर आप इंटरेस्टेड हो आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करिए। आप हमारे साथ computer science, data science, AI के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। आपको gate exam में भी गाइड करूंगा और नेक्स्ट ईयर मैं सिर्फ अपने स्टूडेंट्स को ही पोस्ट गेट के लिए गाइड करने वाला हूं, क्योंकि मैं चाहता हूं कि सारे मैक्सिमम स्टूडेंट्स iit bombay में जो हो वो हमारे कोर्स में से हो, तब मजा आएगा। तो नेक्स्ट ईयर सिर्फ हमारे कोर्स वाले स्टूडेंट्स को मैं पोस्ट गेट के लिए गाइड करूंगा पर्सनली, चाहे वो रिटन टेस्ट हो, इंटरव्यू हो, आपके रैंक पे क्या-क्या किस तरह से यूज करना है, सब कुछ। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में। तो मैंने जो की पॉइंट आपको यहाँ पे इस वीडियो में बताया है कि पूरा सिलेबस खत्म होने तक वेट नहीं करना है सर मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने का। जैसे ही आपके हाई स्कोरिंग सब्जेक्ट्स खत्म हो जाए चालू कर दीजिए मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करना पैरेलल में, और पेंडिंग सब्जेक्ट्स भी प्रिपेयर करते रहिए, एक्स्ट्रा टाइम निकालिए मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने। तो ये एक मेरा प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी का वीडियो था, लगभग 50 डेज के बाद हमने वीडियो बनाया है। अगर आपको अच्छा लगता है आप अपना फीलिंग्स कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो आपको क्या चाहिए भी आप बता सकते हो। हम 2025 के लिए अलग कोर्स है, 2026 के लिए अलग कोर्स है, 2027 के लिए अलग कोर्स है, ऐसा सब नहीं करते हैं। बैचेस लॉन्च करने में मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ। सिलेबस सारे ईयर के लिए सेम है, राइट? सेम कोर्स को हर ईयर का स्टूडेंट किस तरह से अलग यूज करता है वो मैं पर्सनलाइज टाइम टेबल बना के देता हूं ना। कोर्स सबके लिए सेम है, ठीक है, बस कैसे यूज करना है वहां पे डिफरेंस है। Thank you.